हेलो नमस्कार दोस्तों सुआगत है आप सब का crypto news in Hindi में जहां हम देते हैं आपको crypto world से जुड़ी हर जुरूरी खबर और रखते हैं आपको crypto world से update तो दोस्तों आज हम आपको पिछले हफ्ते की कुछ खास खबरों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसमें सबसे पहले आती है Bitcoin प्राइज एक्स्रीमली बुलिश अगें आफ्टर 20% पंप ओवर 11,000 डॉलर जी हाँ दोस्तों बिटकोई ने पिछले 24 घंटे के अंदर 20% से जादा की एक लंबी चलांग लगा कर मीडिया और मार्किट को सर्प्राइज कर दिया है डॉलर के मुकाबले कीमते वीक के शुरुआत में पहले की तुलला में 9,688 डॉलर कम हो गई थी लेकिन बुदवार तक ये बढ़कर 11,525 डॉलर हो गई थी और वीरवार को 12,025 डॉलर तक पहुच गई है इसके बाद मुमेंटम थोड़ा कम हो गया था जो की मार्केट टेस् को लाल समान किया और बीटी सी की ग्रीन टेर्टरी यानि प्राइस बढ़ने से कुछ घंटे पहले फॉब्स ने दावा किया था कि बिट कोई बबल फूट गया और क्रिप्टो टेर जो श्रेगर ने कहा कि रिकफरी से बिट की कीमत को तेजी के साथ बढ़ता देखा गया और बीटी सी कंटिन्यू सिक्ष्टी परसेंट के मार्केट डॉमिनंस के इंजोय करता रहा और इधर कुछ ऐसी चिंताए हैं जो आल्ट कोईन और एथर को नुकसान पुछा सकती है इसके बाद यहां पर अगली खबर यह है कि US Congress request moratorium on Facebook Libra Stable Coin तो दोस्तों Facebook को daily resistance यानी प्रतिरोध का सामना करना पड़ रहा है क्योंकि यह अपने Libra Cryptocurrency के साथ आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है मंगलवार को United State House of Representative Committee on Financial Services के lawmakers ने social network से request की कि वे stable coin के development को तुरंत रोग दे उन्होंने warn किया कि यह project एक पूरी तरह से global financial system हो सकता है जो कि Switzerland से बाहर स्थित है और अमेरिकी मुद्रिक नीती का प्रतिद्वन्दी है और यह भी दावा किया गया कि यह national security, privacy और world economic stability को प्रभावित कर सकता है तो देखा आपने दोस्तों की market में एक नई currency लाने के लिए Facebook को कितना struggle करना पड़ रहा है इसके बाद यहाँ पर अगली ख़बर यह है कि from Poonji to we are working on it, BIS Chief Reserve Stance on Crypto जी हाँ दोस्तों एक साल के अंदर कितना अंतर देखने को मिला है यह इस ख़बर से पता चलता है कि पिछले साल अगस्टिन कार्टन्स ने crypto currency को एक bubble एक पूंजी स्कीम एक disaster कहा था लेकिन अब bank of international settlements यानि की BIS head ने इसकी और अपना रुक चेंज किया है financial time के साथ अपने एक interview में उन्होंने अपने इस perception से एक you turn लिया और कहा कि वे national fiat currency को digital version के creation और insurance यानि की राष्टर की जो अपनी मुद्रा है उसको digital मुद्रा के निर्मान और जारी करने में support करते हैं और इसके बाद उन्होंने कहा कि BIS जो है वो central banks को support करता है जो इस बात को approach करते हैं और साथ ही उन्होंने सुझाब देते हुए कहा कि इन digital currency के लिए एक market बन सकती है और जितनी जल्दी हम सोचेंगे उतनी जल्दी ही हम उभर सकते हैं तो देखा आपने कि जो लोग cryptocurrency के लिए एक negative thought रखते थे आज उनके thought process में भी you turn ले लिया है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगली ख़बर है कि Nestle reveals blockchain supply chain tracking plot program तो दोस्तों खबर की headline से ही पता चल रहा है कि Swiss food giant Nestle एक trial पर चल रही है जिसमें blockchain को अपने products को supply chain के साथ track करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा company ने venture के लिए open AC के साथ मिलकर काम किया है और ये उमीद की गई है कि ये program Nestle के responsible source efforts के बारे में factor figures का इस्तेमाल करने के लिए दुनिया भर के consumer को सक्षम करेगा और इसके साथ ही ये न्यूजिलेंड के farm से लेकर middle east की company की factories और warehouse तक दूद का पता लगाएगा इसके बाद यहाँ पर दोस्तों इस week के winner और loser की बात करें तो आप देख सकते हैं कि bitcoin 11,247 डॉलर एथर 288 डॉलर और xrp 0.39 डॉलर है और जो top 3 old coin gainers और losers हैं वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर most memorable quotation पढ़ सकते हैं खबर का link मैं आपके साथ description में share कर दूँगा जहाँ से आप पूरी खबर पढ़ सकते हैं so friends मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में तब तक आप वीडियो को like, share and comment करें और crypto world से update पाने के लिए बने रही है हमारे साथ और subscribe किजए हमारे channel क्योंकि हम रखते हैं हर खबर पर नजर